आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में। आज को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक एडवांस इमेजिंग टॉपिक के विषय में, जो कि है ब्रेस्ट टोमोसिंथेसिस। हम लोग को पता है कि जनरली अभी के समय में मैक्सिमम फीमेल पेशेंट्स का जो कॉम्प्लिकेशंस होता है वह है breast cancer. और ये breast cancer को अगर हम लोग अर्ली डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे तो फिर अगर सेकेंडरी स्टेज में breast cancer चला जाएगा तो फिर पेशेंट का मेटास्टेसिस के वजह से बहुत सारा दिक्कतें हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि पेशेंट का जो है क्योर, क्योरिटी रेट जो है वो बहुत घट जाएगा। इसीलिए जो है अभी हमारा modern imaging technology में mammography के साथ साथ एक न्यू imaging technology को इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसका नाम है 3D breast tomosynthesis. सो आज की इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे कि किस तरह से ये ब्रेस्ट टोमोसिंथेसिस अलग होता है, डिफरेंट होता है as compare to the mammogram, क्या क्या एडवांटेजेस होते हैं हमारा DBT का, और साथ ही साथ किस तरह से mammography के कंपैरिजन में ब्रेस्ट tomosynthesis डिफरेंट होता है, क्या क्या इससे पेशेंट को फ़ायदा हो सकता है और क्या क्या डिसएडवांटेजेस होता है। तो let's move on to the topic. तो सबसे पहले हमें पता है कि mammography एक ट्रेडिशनल imaging technique है, जिसके मदद से जो है हम पेशेंट का ब्रेस्ट का एग्जामिन करके डिटेक्ट करने का कोशिश करते हैं कि पेशेंट को ब्रेस्ट का कैंसर कौन से स्टेज में है, जिसको हम लोग कहते हैं BIRAD classification of breast cancer. तो स्टेजिंग करने में मदद करता है। लेकिन कभी-कभार ऐसा होता है कि कुछ कुछ लिसान या फिर ट्यूमर या फिर कैल्सिफिकेशन या फिर नोड्यूल इतना साइज में छोटा होता है कि mammography में अच्छी तरह से दिखता नहीं है, क्योंकि mammography is a 2D image, मतलब टू डायमेंशनल इमेज को प्रोड्यूस करता है mammography, जिसके वजह से हर एक एंगल से जो है उस लिसान को जो जिसका साइज बहुत छोटा होता है वो देखना संभव नहीं होता है। इसीलिए जो है हमारा digital breast tomosynthesis को लाया गया है। ये digital breast tomosynthesis क्या करता है, 3D इमेज को प्रोड्यूस करता है, बिकॉज ये जो है पेशेंट का ब्रेस्ट का वेरियस एंगल से इमेजेस को लेता है, जिसके मदद से जो है बहुत सारा स्लाइसेस में इमेज हमें मिलता है और थिन स्लाइस के मदद से जो है पेशेंट का ब्रेस्ट में जो भी छोटा से छोटा जो लिसान है वो बहुत अच्छी तरह से जो है इमेजेस में, इमेजेस में डिलीनेटेड होता है, diagnosis किया जाता है। सो, अभी हम लोग जानेंगे कि ये DBT का क्या-क्या एडवांटेजेस है as compare to the traditional mammography. सबसे मेन इम्पॉर्टेंट एडवांटेज होता है हमारा digital breast tomosynthesis का, वो ये है कि वो छोटा लिसान जितना भी स्मॉलर से स्मॉलर लिसान है उसको डिटेक्ट कर लेता है और जो विजुअलाइजेशन है वो बहुत ही अच्छा होता है।
इमेज का जो क्लैरिटी है, जो क्वालिटी है, वो बहुत अच्छा होता है। जिसके वजह से जो है पेशेंट का कंफर्मेशन ऑफ diagnosis हम लोग बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं as compare to the mammogram. दूसरा चीज़ जो है आपका जो टिश्यू का जो कॉन्ट्रास्ट मिलता है, जो ट्रेडिशनल mammography में जो हमें ब्रेस्ट टिश्यू का कॉन्ट्रास्ट मिलता है, उससे कंपैरिजन में DBT का जो इमेज का कॉन्ट्रास्ट है वो बहुत हायर होता है। इसके वजह से भी जो है diagnosis को हम लोग कंफर्म कर सकते हैं और diagnosis को कंफर्म करने के साथ साथ जो है उसका जो एग्जैक्ट जो स्टेजिंग है कैंसर, breast cancer का जो एग्जैक्ट स्टेजिंग है उसको हम लोग प्रॉपरली कर सकते हैं। साथ ही साथ mammography से होने वाले जो पेशेंट का जो रेडिएशन सेफ्टी मेजर्स होते हैं वो भी DBT से बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो पेशेंट का सेफ्टी भी मेंटेन होता है because DBT में लो रेडिएशन हम लोग यूज़ करके बहुत ही ज़्यादा हाई कॉन्ट्रास्ट इमेज को हम लोग प्रोड्यूस करते हैं। इसके वजह से कोई false positive आने का संभावना जो है वो बहुत घट जाता है और पेशेंट का जो diagnosis के वजह से पेशेंट का जो ट्रीटमेंट होता है वो भी बहुत अच्छा होता है। पेशेंट का एंजाइटी को रिड्यूस करने में मदद करता है। मतलब कह सकते हैं कि DBT जो है वो बहुत ही अच्छा आउटकम प्रोड्यूस करता है as compare to the traditional 2D mammography. Basically हमारा DBT का जो मशीन होता है it is similar to the traditional 2D mammographic machine. जैसे कि हम लोग और जो प्रोसीड्योर है पेशेंट का या फिर पेशेंट प्रिपरेशन है वो भी बहुत ही सेम होता है। ठीक है, एज मतलब वो mammography में जिस तरह से हम लोग करते हैं उसी तरह से DBT में भी हम लोग करते हैं, लेकिन DBT में जो डिफरेंस है वो ये है कि mammography में सिर्फ टू डी टू डायमेंशनली इमेज को कैप्चर किया जाता है, लेकिन DBT में जो है मल्टीपल एंगल्स में जो है ब्रेस्ट का इमेजिंग को लिया जाता है। इसके वजह से मल्टीपल slices हमें मिलता है और मल्टीपल slices के वजह से थिन slices के मदद से जो है बहुत ही अच्छी तरह से पेशेंट का जो diagnosis है उसको किया जाता है। पेशेंट का जो proper classification of the breast cancer है या फिर classification of the breast lesion है वो भी बहुत अच्छी तरह से हम लोग कर सकते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि DBT के आने के वजह से जो है रेडियोलॉजिस्ट के लिए बहुत ही ईजी हो चुका है कोई भी छोटा से छोटा लीसन को डिटेक्ट करके एग्जैक्ट diagnosis को प्रोड्यूस करना for proper and exact treatment of the patient. और हमें ये भी पता है कि जो यंग पेशेंट होते हैं, यंग पेशेंट का अगर breast cancer को हम लोग अर्ली फेज में अगर डिटेक्ट कर लेते हैं तो फिर बहुत चांसेस बढ़ जाता है उस पेशेंट का रिकवर करने के लिए, breast cancer को क्योर कर सकते हैं हम लोग। तो DBT early phase में ही जो है breast cancer को वो डिटेक्ट कर लेता है। छोटा से छोटा लीसन या फिर अर्ली से अर्ली जो breast cancer है वो बहुत अच्छे से डिटेक्ट कर लेता है। इसके वजह से पेशेंट का जो क्यूरिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जो कि ट्रेडिशनल mammography में कभी कभार जो है हम लोग मिस कर जाते हैं। तो यही है DBT का बहुत ही इम्पोर्टेंस हमारे इमेजिंग फील्ड में और फॉर the patient. ठीक है, तो DBT और भी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर रहा है। और DBT का जो टेस्ट रिजल्ट्स होते हैं वो बेसिकली एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो सॉफ्टवेयर है उसके साथ कंबाइन करके प्रोड्यूस किया जाता है, जिसके वजह से फॉल्स रिपोर्ट आने का चांसेस एकदम ही घट जाता है। Because अभी हम लोग का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुका है और भी बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंट हो रहा है हमारे radiology फील्ड में। इसके वजह से पेशेंट का एग्जामिनेशन का जो रिपोर्ट्स है, जो इमेजेस है, उसको सॉफ्टवेयर के मदद से एनालाइज करके जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मदद से जो है पेशेंट का डायग्नोस्टिक रिपोर्ट को भी रेडी किया जाता है। तो जिसके वजह से जो है पेशेंट का एग्जैक्ट टाइम में एग्जैक्ट रिपोर्ट प्रोड्यूस होता है और पेशेंट का एग्जैक्ट ट्रीटमेंट भी जो है जितना कम टाइम में हो सके और जितना अर्ली हो सके वो स्टार्ट किया जाता है। सो DBT का बहुत ही अच्छा रोल है for detection of the breast cancer. अगर आपको इस टॉपिक के विषय में और भी गहराई से और भी डिटेल्स में जानना है तो पढ़िए और मेरा book radiology renaissance unleashing advancement and query. इस बुक में आपको बहुत सारे modern imaging technology के विषय में आपको पता लगेगा, advancements in radiology imaging technology के विषय में पता लगेगा। और अगर आपको ये बुक पढ़ना है, ये बुक आपको ख़रीदना है, तो ये बुक ख़रीदने के लिए बुक का जो बाई लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जल्दी से जाइए वीडियो का डिस्क्रिप्शन में बुक का लिंक को क्लिक कीजिए और पेमेंट करके ही जो है आप लोग इजीली अपने ही फ़ोन में जो है इस बुक का जो ई बुक है उसको डाउनलोड करके अपने आप को भी अपग्रेड कीजिए इस एडवांस टाइम में with advance imaging technological knowledge. Thank you for watching this video. इसी तरह के कई और वीडियो के लिए चैनल को देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।